करके ऐसे बिल्कुल स्ट्रेच कर लो, ठीक है।
हम्म।
फिर बैलेंस बनाते हुए धीरे धीरे ऊपर तक, ऊपर को बिल्कुल खींचो और पेट अंदर बिल्कुल स्ट्रेच करो। हाँ, पेट अंदर, ऊपर को बॉडी स्ट्रेच करो। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल ठीक है। हाँ हाँ, एड़ी उठानी है। ये देखिए, आप एक मिनट दिखाइए, ये देखिए इस तरह से जितना आप होल्ड कर सको, ये देखो ऊपर को बिल्कुल अच्छे से स्ट्रेच करेंगे, जितना आप होल्ड कर सके उतना, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक है। हाँ, जैसे आप फाइव तक गिन लो, टेन। हाँ जी, और बैलेंस बन रहा है ना हल्का सा, ये देखो।
हम्म।
हाँ, इसी तरह से होल्ड करो, ये ऊपर को खींचना है, पेट अंदर। हाँ ठीक है, सीढ़ी हो कुछ या फट्टा हो, जैसे भी हो, हमारे पास ये है, हम यूज कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
ऐसे करके हमने सारा ले लिया। देखो आधे पंजे इस तरह से रखने हमें, ठीक है।
हम्म।
आधे पंजे रख लिए, बाकी हाथ दीवार पे रखने इस तरह से।
ठीक है।
कुलदीप जी ऊपर से दिखाइए, इस तरह से रखने, बिल्कुल सपोर्ट हो जाएगी ना।
हम्म। हम्म।
और इस तरह से स्ट्रेच करना है, दिखाइए कुलदीप जी नीचे।
हम्म। स्ट्रेच नीचे, नीचे ऊपर।
और मैंने अपने अंगूठों से, पंजों से बिल्कुल पकड़ बना रखी है, ठीक है।
हम्म।
जबरदस्त स्ट्रेच हो रहा है मेरी टांगों में, बिल्कुल बहुत बढ़िया।
हम्म।
ये देखिए इस तरह से यहाँ पे होल्ड रखिए आप, ये एकदम ऐसे लग रहा है जैसे फट जाएंगी अगर आपको दिक्कत है तो।
हम्म। ठीक है।
धीरे धीरे से पांच सेकंड दस सेकंड इस तरह से रखेंगे, ठीक है।
हम्म। ऊपर नीचे करना है।
हाँ बिल्कुल दिया, यहाँ पे मैंने दस सेकंड होल्ड रखा, ठीक है। फिर ऐसे ऊपर, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ठीक है।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
हाँ कीजिए अब नहीं, हाँ नीचे करो, ये एरिया नीचे आने दो, थोड़ा और ढीली छोड़ो।
हम्म। हम्म।
ये देखिए यहाँ पे खींच पड़ रही है, ये बिल्कुल टाइट हो गया मसल्स, है ना।
हाँ हाँ, ठीक है। हाँ हाँ, ये टाइट है।
ये varicose veins के लिए बहुत ही फायदेमंद एक्सरसाइज है। प्लीज अगर किसी को varicose veins की दिक्कत है, टांगों में दर्द रहता है, तो ये कुछ एक्सरसाइज है जो जरूर करनी है आपको।
ठीक है।
चलो ये नीचे, ठीक है, फिर से करो नीचे। हाँ कुलदीप जी पास में से थोड़ा नीचे करो। हाँ बिल्कुल स्ट्रेच, मुझे पता स्ट्रेच हो रहा है, मगर फिर भी ये लग रही है ना ऐसे बिल्कुल दर्द हो रही है ना।
हाँ, खींच पड़ रही, दर्द हो रही ना।
हाँ ठीक है ठीक है।
हम्म।
अब ये पांच बार करेंगे आप। सही, इस तरह से कोई भी कुर्सी लेंगे घर पे, कुर्सी नहीं हो तो कोई भी चीज जैसे कि बैलेंस बना बना सको आप, है ना।
हाँ, बैलेंस।
तो इस तरह से हाथ रखने हैं, ठीक है।
हम्म।
इस तरह से अपने पैरों का बैलेंस बनाएंगे। ये देखो मैंने बैलेंस बिल्कुल बराबर रख ली है, ठीक है।
हम्म।
हल्के से बाजू इस तरह फोल्ड करनी है हल्की सी, ठीक है। अपने ही हाइट के हिसाब से बैलेंस बनेगा। ये देखिए इस तरह से पंजे उठाने हैं टेढ़ी, इस तरह से।
हम्म। ठीक है।
देखिए बहुत ज्यादा स्ट्रेच हो रहा है, बहुत ज्यादा अच्छी एक्सरसाइज है varicose veins के लिए। ये देखिए इस तरह से ये हिप बाहर जाएंगे, पंजे ऊपर उठाएंगे। ये देखिए एक बार फिर देखिए, ये देखिए इस तरह से पंजों को उठाना है हमें।
हम्म।
यहाँ पे होल्ड रखेंगे हम दस सेकंड बीस सेकंड, ठीक है। हाँ चलिए, हाँ बिल्कुल।
हाँ, ये
अब अच्छा स्ट्रेच हो रहा है, थोड़े पंजे और उठाओ।
हाँ, ठीक है।
हाँ ये ये गोडे पीछे करो।
गोडे पीछे ही है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ उधर हटो जरा, फिर पैर रख लीजिए, देखो ये फूल हो गया ना, मैंने इस तरह से पैर रख लिए, पैरों का पूरा बैलेंस बना लिया, ठीक है।
हम्म।
देखो एक ही जगह पे हमें समझ लो रनिंग करनी है, ये देखिए,
हम्म। ठीक है।
ठीक है। ये देखो पैर दिखाना, ये देखो है ना, ये कम से कम पचास बार करो।
हम्म।
आ जाओ इधर आ जाओ, हाँ हाँ बिल्कुल, पंजे नहीं, हाँ इस तरह से करो, पैर हाथ भी करोगे ना वो तो और अच्छे से होगा, हाँ बिल्कुल, हाँ एक एक करो। ये देखो नी को बाहर निकालो इस तरह से, ये देखो। और जैसे आप अगर हाथ ज्यादा चलाओगे ना उतना अच्छा, हाथ चलाओ इस तरह से, एक ही जगह पे खड़े होके कम से कम पचास बार करो इस तरह से, हो जाएगा आराम से। हाँ
हम्म।
हाँ की मूवमेंट होने लग गई, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद आपको कमर की करनी है, ठीक है।
ठीक है।
ये देखो करो, फिर इससे क्या होगा, जो कमर का फैट होगा वो भी ठीक हो जाएगा। ये देखिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, गुड गुड गुड। दस पंद्रह मिनट के लिए आप अपने हिसाब से, जैसे टाइम हो पांच मिनट दस मिनट का हो कभी, इस तरह से डेली आपको रखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाथ सीधे करो, हाथ सीधे करो, इस तरह से डेली आपको करना है। इससे क्या है, जो आपको डाइजेशन की पेट की प्रॉब्लम है ना, वो ब्लड सर्कुलेशन पेट की तरफ आता है ना, लास्ट में ये एक्सरसाइज कर लेना।
हम्म। ठीक है।
जैसे back pain है, डाइजेशन की प्रॉब्लम है, ब्लड सर्कुलेशन पूरा पेट की तरफ आएगा ना, उसमें उन उनमें भी राहत रहेगी और आपकी ये वाली प्रॉब्लम में भी, ठीक है।
किधर? ठीक है।
और कभी भी ऐसे रखो तो पंजे इस तरह से रखने हैं, इस तरह से, इस तरह से नहीं रखनी है पैर, ये देखिए हमें ऐसे रखनी है, ये देखो इस तरह से वो फर्क पड़ता है ना, हाँ स्ट्रेच हो रहा है ना, इस तरह से रखनी है, ठीक है।
ठीक है। अच्छा, ऐसे नीचे खींच पड़ती है। हम्म।
अब दस पंद्रह मिनट के लिए ऐसे आप रखो। तो ये नरेंद्र कौर जी है हमारे साथ। ये कितनी हो गई आपकी, आठ थेरेपी हो गई आपकी आज, नौवीं थेरेपी थी ना, नौ थेरेपी हो गई इनकी।
हम्म।
तो इनको गैस की, constipation की प्रॉब्लम है, इनका लीवर भी फैटी था, लेग्स में बहुत पेन रहती थी, इनको काफी दर्द था, टांगों के टांगों में बहुत दर्द रहता था, शियाटिका की प्रॉब्लम भी थी। तो इनको वेरिकोज की भी प्रॉब्लम है। अभी हमने वेरिकोज का treatment दिया था इनका, neurotherapy में और नेचुरोपैथी में इनका constipation का और शियाटिका का, गैस की प्रॉब्लम का, डाइजेशन में इनको प्रॉब्लम थी काफी ज्यादा।
हम्म।
तो अभी पूछते हैं कितना रिलीफ है इनको नौ सिटिंग में। मैम बताइए हमारे व्यूअर्स को।
हाँ, नहीं, नॉन सिटिंग में काफी फर्क पड़ गया। वैसे तो एक फर्स्ट और सेकंड सिटिंग में ही काफी फर्क पड़ गया था।
का, काफी फर्क पड़ गया था।
हाँ, लेकिन उसके बाद अब पैरों के तो पेन बिल्कुल खत्म हो गई है, लेकिन थोड़ी मेरी टांगों में जैसे अभी जैसे थकावट वगैरह रहती है, ऐसे जैसे मतलब लगता है कि आलस सा रहता है, वो अब वेरिकोज की प्रॉब्लम वो ठीक, अब treatment शुरू हुआ है तो हाँ।
हाँ अभी वेरिकोज वेन, हाँ हाँ उसका तो treatment अभी, तो बाकी आपको constipation का जैसे था गैस तो वो ठीक है अभी, अभी तो फ्रेश और अच्छे से हो जाता है ना,
हाँ। हाँ, वो सब ठीक है। हाँ हाँ, फ्रेश तो अच्छे से हो रही हूँ, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
अभी ठीक है अब।
हाँ, अब ठीक है। जैसे पहले डकार वगैरह ज्यादा आते थे ना, अब वो कम है।
हाँ हाँ डकार की भी इनको बहुत प्रॉब्लम थी, अभी उसमें भी काफी इनको आराम है, डकार आते थे काफी अब।
हम्म। काफी दिक्कत, हाँ, उससे काफी फर्क पड़ गया। अब जैसे पहले पहले थोड़ी सी भी कोई चीज खा लेते थे उससे भी ऐसा तो हैवी हैवी रहता था, अब उससे काफी फर्क, मतलब काफी हद तक फर्क हो गया जैसे अभी।
हाँ काफी आराम।
हाँ।
चलो ठीक है, शुक्रिया जी। अच्छा, एक मुझे ये बात कहनी कि ये वेरिकोज वेन्स का हमने जो treatment किया है उसके साथ आप अगर hot and cold water therapy करते हैं उससे बहुत आराम मिलेगा।
Okay, thank you.
हमने मैम को भी कराई है, वही हमने प्रोसीजर जो सेम है, गर्म और ठंडा पानी एक साथ रखना है।
हम्म हम्म।
गर्म पानी में चार मिनट और ठंडे पानी में दो मिनट आप रखेंगे अपने पैरों को। और ये प्रक्रिया आपको कम से कम पच्चीस से तीस मिनट करनी है, तो ये जरूर कीजिएगा, तो बहुत फर्क पड़ेगा आपको। धन्यवाद।